हेलो दोस्तों, this side Jatin Srivastava, क्या हाल चाल। सो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम सीखेंगे कि जॉब के लिए अप्लाई कैसे करें लाइक अ प्रोफेशनल। जॉब के लिए देखो दोस्तों, दो तरह के लोग अप्लाई करते हैं, एक सीरियस एक नॉन सीरियस। नॉन सीरियस भी थोड़ा बहुत सीरियस होते हैं इसलिए वो अप्लाई करते हैं, बट वो सही तरीके से अप्लाई नहीं करते। फॉर एग्जांपल, एक ओपनिंग निकली लेट्स से माइक्रोसॉफ्ट में, दो तरह के लोगों ने अप्लाई किया। एक ने क्या किया, बस ओपनिंग देखी और अपना रिज्यूम सबमिट कर दिया। दूसरे ने क्या किया, ओपनिंग देखी, रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी, रोल समझा, कवर लेटर बनाया, रिज्यूम को रिफाइन किया और फिर सबमिट किया। अब आपका चॉइस है, अगर आपको फर्स्ट बंदे की तरह काम करना है तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। अगर आपको सेकंड बंदे की तरह काम करना है, आपको सब कुछ स्ट्रैटेजिक वे में करना है, तो ये वीडियो आपके लिए है। चलो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक क्विक क्वेश्चन, क्या placement में आप लोग बस एप्टीट्यूड और टेक्निकल नॉलेज पर ही फोकस रखते हो? वेल, ये कॉमन होता है, हर एक कॉलेज कैंपस placement में हमें एप्टीट्यूड की कोचिंग दी जाती है और टेक्निकल नॉलेज हमारे में होती है क्योंकि हमने वो तीन चार साल में पढ़ा होता है, ठीक है। लेकिन कोई भी आपको ये नहीं बताता कि भाई एप्टीट्यूड और टेक्निकल क्लियर हो गया, उसके बाद एक इंटरव्यू राउंड भी होता है जिसमें आपको वो नॉलेज जो है आपकी वो प्रेजेंट करनी है with respect to the responsibilities जिसके लिए वो हायर कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, आप एक इंटरव्यू में अपीयर हुए जो है एक सेल्स रोल के लिए, ठीक है, और आपके टेक्निकल नॉलेज अच्छा है, आपका एप्टीट्यूड अच्छा है, बट उस टेक्निकल नॉलेज को मोल्ड किस तरह करना है कि वो आपके सेल्स स्किल्स को भी दिखाए, वो चीज़ें हम इस वीडियो प्रेजेंटेशंस में सीखेंगे। ओके, तो स्ट्रक्चर्ड placement प्रिपरेशन में क्या होता है, पहले तो नॉलेज गैदर करो। किसके बारे में नॉलेज? कंपनी के बारे में, कंपनी के बारे में और उसकी जो जॉब उसने लिस्ट कर रही है उसके बारे में। एक बार नॉलेज गैदर हो गई और आपको लगा कि हाँ यार ये गुड फिट है मेरे लिए, तब प्रिपरेशन स्टार्ट करो। Preparation in the sense aptitude की, टेक्निकल की और इंटरव्यू की भी। और at the time of delivery आपने प्रिपेयर किया हुआ है तीनों चीज़ें, उसको डिलीवर करो। नाउ कॉमन placement राउंड्स कौन कौन से होते हैं? देखो, कॉमन placement राउंड्स होते हैं, एप्टीट्यूड होता है सबसे पहले, जिसमें क्योंकि कैंडिडेट्स बहुत सारे कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं, टाइप वन के भी करते हैं, टाइप टू के भी करते हैं। टाइप वन के वो लोग जो डायरेक्टली बस बैठ गए हैं, ठीक है, और टाइप टू के वो लोग जिन्होंने अच्छे से तैयारी करी है, ठीक है। अगर आप टाइप टू के हो तो आपको पता होगा कि एप्टीट्यूड आएगा, फिर जीडी आएगा, फिर इंटरव्यू आएगा। एप्टीट्यूड अच्छा है, टेक्निकल अच्छा है, लेकिन उसको प्रेजेंट कैसे करना है, अगर वही नहीं आया तो लास्ट राउंड में आप रह जाओगे। एक्स फैक्टर क्या होगा आपके पास, क्योंकि आपने इस वीडियो को देखा हुआ है, आपको पता होगा कि कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिक्रूटर you know hire कर रही है, कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, और जो आपके सारे जवाब होंगे इंटरव्यू में वो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी के अराउंड ही रिवॉल्व करेंगे, ठीक है। क्योंकि रिक्रूटर सेल्स रोल के लिए हायर कर रही है, अगर आप अपना टेक्निकल नॉलेज दिखाने लगोगे ड्यूरिंग इंटरव्यू तो वो बात नहीं बनेगी।
और क्या क्या सीखेंगे हम आने वाली वीडियोस में? हम ईमेल राइटिंग सीखेंगे, कवर लेटर सीखेंगे, अप्लाई कैसे करना है वेबसाइट से, सोशल मीडिया से, क्योंकि सब बंदों का नहीं हो पाता यार कॉलेज कैंपस placement में। उसके बाद ऑफ कैंपस भी अप्लाई करना होता है। ऑफ कैंपस के लिए कंपटीशन और ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आपके विद इन कॉलेज नहीं हो रही placement तो ऑफ कैंपस में कंपटीशन और बढ़ेगा, हेंस आपको और अच्छे तरीके से अप्लाई करना होगा। सारी चीज़ें हम सीखेंगे, घबराओ मत। अभी स्टार्टिंग में मे भी थोड़ा कॉम्प्लेक्स लगे, बट एक बार आपका हाथ बैठ गया तो बहुत ईजी होने वाला है। चलो सीखते हैं आज क्या क्या हम देखेंगे। तो हम पढ़ेंगे कि कंपनी के बारे में अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो स्पेशली ऑफ कैंपस, तो उसका बिजनेस मॉडल आपको पता होना चाहिए। ठीक है, बिजनेस मॉडल क्या होता है वो हम आगे आने वाली वीडियो में पढ़ेंगे। उसका रेवेन्यू मॉडल आपको पता होना चाहिए कि वो कमाती कैसे है। आपको पता होना चाहिए कि जिस रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसके लिए आप गुड फिट हो भी या नहीं। ठीक है ना, ऐसा ना हो कि आपके पास टेक्निकल नॉलेज अच्छी है और आप सेल्स फील्ड में जाइए आ रहे हो क्योंकि आपको जॉब नहीं मिल रही है। नहीं यार, अगर टेक्निकल नॉलेज अच्छी है थोड़ा वेट कर लो, टेक्निकल के लिए भी प्लेसमेंट्स आएंगी, उसमें अप्लाई करो। अब ये तो पता लग गया कि भाई ये कंपनी मेरे पसंद की है, ठीक है, रूल्स भी सही है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी सही हैं, अब अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के भी काफ़ी तरीके होते हैं। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली वेबसाइट पे जाके career सेक्शन में जाके अप्लाई कर देते हैं, लेकिन वहाँ से जवाब आना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो ओपन होता है फॉर ऑल। बट कुछ तरीके भी होते हैं जो सबके लिए ओपन नहीं होते, वो तरीके हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो मैं हर बार कहता हूँ कि बिजनेस मॉडल के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब ये बिजनेस मॉडल होता क्या है? देखो भाई, बिजनेस मॉडल होता है कि कंपनी करती क्या है। For example Urban Clap, Urban Clap क्या करती है? अर्बन क्लैप क्या करती है? सर्विस सीकर और सर्विस प्रोफेशनल को कनेक्ट करती है। अब यही उनका बिजनेस मॉडल है। ठीक है, उनकी टारगेट कस्टमर कौन है? हम लोग। ठीक है, how is it going to add या क्रिएट वैल्यू? अब ये वैल्यू कैसे क्रिएट कर रही है? क्योंकि कोई भी बिजनेस मॉडल अगर वैल्यू प्रपोजिशन नहीं दे रहा, कुछ वैल्यू क्रिएट नहीं कर रहा इंडस्ट्री, अपने इंडस्ट्री में, तब उसका सस्टेनेबिलिटी मुश्किल हो जाती है। ये क्या वैल्यू क्रिएट कर रही है? फॉर एग्जांपल, अगर आप नई किसी एरिया में गए हो, वहाँ पे आपको अपने बाल कटवाने हैं, ठीक है, अब वो बाल कटवाने के लिए ना सारे बंदे हर एक के साथ फिट नहीं आते, तो वहाँ आप क्या कर सकते हो, अर्बन क्लैप से एक प्रोफेशनल जो बाल काटने वाला है उसको मंगवा सकते हो अपनी लोकेशन पे। तो यही इनकी वैल्यू क्रिएट हो रही है कि सारी जो सर्विस होगी आपके डोर स्टेप पे होगी, हर एक तरह की सर्विसेज। ठीक है, how is it going to make money? पैसे कैसे कमा रही है? एक तो आपको चार्ज कर रही है और जो प्रोफेशनल आपके घर पर आ रहा है उससे कमीशन ले रही है। ठीक है, तो ये होता है बिजनेस मॉडल कि आखिर वो कैसे कमा रही है, क्या कर रही है, उसके कस्टमर कौन है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये इंटरव्यूअर पूछ भी सकता है कि आप चलो हमारे लिए अप्लाई तो कर रहे हो, आप टाइप वन कैंडिडेट हो या टाइप टू कैंडिडेट हो। अगर आप टाइप टू हो जिसने सब कुछ पढ़ा है तो आप नेक्स्ट राउंड में आराम से जाओगे। ठीक है, अब मैं कहता हूँ कि रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको पता होनी चाहिए, लेकिन क्यों पता होनी चाहिए? ठीक है, लेट्स सी कि रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती कैसे है।
सबसे पहले जो एचआर होती है वो आइडेंटिफाई करती है रोल कि कौन कौन से रोल्स हमारे लिए वैकेंसी है हमारे पास, ठीक है। उसके बाद उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती है। अगर आप सेल्स ऑफिसर की जॉब है या मे बी एंड्रॉयड डेवलपर की जॉब है तो उस एंड्रॉयड डेवलपर को क्या क्या करना होगा वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती हैं, ठीक है। फिर उसको रिफाइन किया जाता है। उसके बाद इंटरनल डिस्कशन होती है अपर मैनेजमेंट के साथ, फिर फाइनल ड्राफ्ट प्रिपेयर करके उसको पोस्ट किया जाता है। तो देखिए आप कितने सारे स्टेप्स फॉलो करे जाते हैं एक रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पोर्टल पे डालने के लिए। तो अगर आपको इसके बारे में नॉलेज ना हुई तो रिक्रूटर को क्या लगेगा, यार इतनी मेहनत मैंने बेकार में थोड़ा ना करी है, ठीक है। और अगर आपको नॉलेज हुई तो रिक्रूटर कहेगी सही है यार बंदा, इसने तो अच्छे से रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ी भी है। अब ये होती है वन तरीका कि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने पढ़ी है और ड्यूरिंग इंटरव्यू आप शो कर रहे हो, but there is a gap कि आपने जब अप्लाई किया और इंटरव्यू हुआ उसके बीच में जो गैप है उसको कैसे फिल करोगे, क्योंकि रिक्रूटर को पता कैसे लगाओगे कि आपको इस चीज़ों की नॉलेज है, आपको बिजनेस मॉडल की नॉलेज है, आपको रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी की नॉलेज है। ना वो नॉलेज दिखाने के लिए काम आएगा आपका ईमेल और आपका रिज्यूम। आपका ईमेल जो है आपको 80% चांस हाई करता है अगर अच्छा ईमेल है इंटरव्यू कॉल के लिए। वही अगर ईमेल सिंपल सा ही है कि भाई ये लो भाई मेरा resume, P F A, please find attach, तो पाँच परसेंट से भी बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपको इंटरव्यू की कॉल आएगी, ठीक है। तो एक समराइज़ करते हैं इस वीडियो को। स्ट्रैटेजिक वे क्या होता है अप्लाई करने का जॉब का। पहले तो रिसर्च करो भाई आपको चाहिए क्या है, ठीक है। पहले रिसर्च करो आप किस में बहुत अच्छे हो, ठीक है। उसके बाद उस कंपनी को पिक करके उसका बिजनेस मॉडल के बारे में पढ़ो, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हर एक कंपनी की सेम रोल के लिए डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है। तो आपको उसका बिजनेस मॉडल भी पता होना चाहिए। उसके बाद मैंने कहा था कि कई बंदे होते हैं जो डायरेक्टली अप्लाई करते हैं और कई होते हैं जो एक अप्रोप्रिएट Medium के थ्रू अप्लाई करते हैं। तो आपको उस अप्रोप्रिएट Medium का नाम है रेफरेंस ढूंढना। विद इन कंपनी आप क्या करो, लिंक्डइन पर जाओ, उस कंपनी के एम्प्लॉयज़ को कनेक्ट करो और उनसे पूछो रेफरेंस के लिए, ठीक है। अब ये रेफरेंस मांगते कैसे हैं इसके लिए भी एक नई वीडियो आएगी। अभी के लिए बस इतना समझ लो कि रेफरेंस के थ्रू ज़्यादा सिक्का चलता है as compare to directly apply करना। अब रेफरेंस ले तो ली, उसके बाद अपने रिज्यूम को रिफाइन करो, अपना एक कवर लेटर बनाओ जो डेडिकेटेड हो बेसिकली uh, इसके लिए जॉब के लिए जो आप अप्लाई कर रहे हो। आई सेक्शन पे लिंक दे दूंगा कवर लेटर का, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हो कैसे बनाते हैं। उसके बाद वही है, अप्लाई करो अप्रोप्रिएट Medium से, रेफरल से। अब ये चीज़ ध्यान रखना कि एक टाइम पे एक ही जगह से अप्लाई होगा, ऐसे नहीं कि मैंने डायरेक्टली भी अप्लाई कर दिया, रेफरल से भी करवा लिया, नहीं, एक टाइम पे एक तरीके से अप्लाई करना, ठीक है। और चलो अंत करते हैं इस वीडियो का। तो आने वाली वीडियोस में हम देखेंगे कि एम एन सी में मैंने जॉब कैसे पाई within twelve hours, multiple mediums कौन से होते हैं जहाँ से अप्लाई कर सकते हो, रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी की importance, how to apply for a company specific opening. क्योंकि यार YouTube भरा हुआ है आपको एक्सप्लेन करने के लिए कि कवर लेटर क्या होता है, रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, बट कोई भी आपको हेल्प नहीं कर रहा कि एक कंपनी स्पेसिफिक रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी समझाने के लिए। तो यही चीज़ हमें डिफ्रेंशिएट करती है, हम कंपनी स्पेसिफिक रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी लिस्ट करेंगे और आपको समझाएंगे।